हेलो। सो आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं कि AAPKI LOVE LIFE MEIN KYA HONE WALA HAI, ठीक है। तो इसके लिए मैंने आपके सामने थ्री कार्ड्स रखे हैं, तीनों में से कोई एक कार्ड चूज़ कर लो। तो चलो कार्ड नंबर वन की बात करते हैं। तो कार्ड नंबर वन हमें क्या बताता है? कार्ड नंबर वन बताता है पेशेंस। सो आप पेशेंस रखो, ठीक है। इतना टाइम आपने पेशेंस रखा है, थोड़ा टाइम और पेशेंस रखो। आपके सामने पता है मुझे कि हाँ बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आपने बहुत पेशेंस रख के इतना टाइम निकाला है, थोड़ा सा और टाइम निकाल लो, ठीक है। सो कार्ड नंबर टू की बात करते हैं। कार्ड नंबर टू मुझे क्या बताते हैं, मैं ये देख रही हूँ। सो कार्ड नंबर टू की बात करते हैं यहाँ पे। तो कार्ड नंबर टू है फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है। तो क्या होता है, मैं पता है कि आप स्टैंड ले रहे हो अपने लिए, लेकिन आ, क्या होता है कि कुछ चीज़ों के साथ हमें जो है ना, हमने सिचुएशन के साथ जो है ना अपनी सिचुएशन को आ, ये करना पड़ता है, यानी कि उसके अनुसार से ढलना पड़ता है। तो यहाँ पे फ्लेक्सिबल होने की बात कही जा रही है कि अगर आपके रिलेशनशिप में आपको फ्लेक्सिबल होने का अभी ज़रूरत है तो आप फ्लेक्सिबल हो जाओ, इसमें ईगो एटीट्यूड मत रखो, ठीक है। सो अगले कार्ड की बात करते हैं। तो यहाँ पे है लव, वाओ। सो आपकी ल, AAPKI LOVE LIFE MEIN CHANGES आ रहे हैं कि आपके पर्सन आपकी लाइफ में आने वाले हैं। सो ये रही आज की रीडिंग, मिलते हैं अगली रीडिंग में। Bye bye.